हेलो एवरीवन, मैं हूं Aastha from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप पढ़ सकते हैं Physics, Chemistry, Maths, Biology और वो भी एकदम फ्री एट LearnoHub.com। सो, हम लोग डिस्कस कर रहे थे अपने चैप्टर Laws of Motion के NCERT सॉल्यूशंस, जिसमें हमने कुछ क्वेश्चन अच्छे से डिस्कस कर लिए थे। आई होप कि आप लोग प्रैक्टिस कर रहे होंगे। आज हम लोग कुछ आगे के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर 5.17 से लेकर क्वेश्चन नंबर 5.23 तक आज हम लोग डिस्कस करेंगे, अच्छे से सॉल्व करेंगे और आई होप कि आप लोग अपनी कॉपी और पेन तो साथ में लेकर बैठे ही होंगे, है ना। तो साथ ही साथ आप लोग भी प्रैक्टिस करते हुए चलेंगे। आप लोग एक काम भी कर सकते हैं, जैसे वीडियो को पॉज कर लीजिए और अपना सोल्यूशन रेडी कीजिए, फिर चेक कीजिए कि आपका सोल्यूशन सही है या फिर नहीं है। इससे आपको आइडिया भी लग पाएगा कि आपकी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कितनी हो चुकी है और कितनी और बाकी है। सो, आज के डिस्कशन का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 5.17। A nucleus is at rest in the laboratory frame of reference. Show that if it disintegrates into two smaller nuclei, the products must move in opposite directions. तो यहाँ पर हमको कुछ चीज़ शो करनी है, ठीक है। उसके लिए हम सबसे पहले इसे डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। एक बड़ा सा न्यूक्लियस था जिसको हम मान लेते हैं कोई पेरेंट न्यूक्लियस, ठीक है, और इसको हम नाम दे देते हैं एन वन। अब ये क्या हुआ, डिसइंटीग्रेट हुआ दो छोटे छोटे न्यूक्लियाई में। मान लिया कि एक जो न्यूक्लियाई है वो है एन टू और जो दूसरा है वो है एन थ्री, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो न्यूक्लियस था ये क्या है, एट रेस्ट, यानी कि v इक्वल्स टू यहाँ पर क्या हो गया है, जीरो हो गया है। अब v की वैल्यू अगर जीरो है इसका मतलब यहाँ पर जो मोमेंटम हो जाएगा वो भी क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इसकी जो वेलोसिटी है वो v2 मान लेते हैं, इसकी वेलोसिटी v3 मान लेते हैं, ठीक है। और डायरेक्शंस हमको क्योंकि शो करनी है तो हम एक बारी कैलकुलेशन करेंगे, चेक करेंगे, उसके बाद ही इनकी डायरेक्शन बताएंगे कि ये कौन-कौन सी डायरेक्शन में मूव कर रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमें पता है कि जो इनिशियल मोमेंटम होता है वो किसके बराबर होता है, वो इक्वल होता है फाइनल मोमेंटम के, ठीक है। और यहाँ पर जो इनिशियल मोमेंटम होगा वो कौन से न्यूक्लियाई का होगा या फिर कौन से न्यूक्लियस का होगा, तो वो होगा इस वाले न्यूक्लियस का, बड़े वाले न्यूक्लियस का, ठीक है। जहां पर जिसकी वेलोसिटी जीरो है तो इसका जो मोमेंटम हो जाएगा वो भी क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा। और जो फाइनल मोमेंटम आएगा वो कैसे आएगा, तो वो इन दोनों जो ये डॉटर न्यूक्लियाई है इनके मोमेंटम के सम के थ्रू आएगा। तो अगर इसका जो मास है हम मान लेते हैं एम वन, ठीक है, और इसका जो मास है हम मान लेते हैं एम टू, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये क्या हो जाएगा, इसका मोमेंटम ये हो जाएगा M one V two plus M two V three, ऐसा ही तो हो जाएगा हमारे जितना भी हमने वैल्यूज मानी थी उनके अकॉर्डिंग, है ना। तो अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। M one V two equals to आ जाएगा minus M two V three के। So V two equals to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus M two V three upon M one. इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखिए ये जो वेलोसिटी आ रही है यानी कि we to की वैल्यू आ रही है वो minus of M two V three upon M one के इक्वल आ रही है। ये नेगेटिव साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, ये इंडिकेट कर रहा है कि ये जो दोनों ही वेलोसिटीज हैं ये ऑपोजिट डायरेक्शन में है, यानी कि जो ये दोनों के दोनों न्यूक्लियाई हैं ये ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या कर रहे होंगे, मूव कर रहे होंगे। ठीक है, तो इतनी बात हो गई क्लियर और ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया। और जो इसमें हमें शो करना था कि ये ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं वो भी हमने इसके थ्रू यहाँ पर शो कर दिया। तो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5.18। Two billiard balls each of mass 0.05 kilogram moving in opposite directions with speed 6 meter per second collide and rebound with the same speed. What is the impulse imparted to each ball due to the other? तो देखिए दो बिलियर्ड बॉल्स हैं, मान लिया एक ये रही बॉल और एक ये रही बॉल, ठीक है। अब जो दोनों की स्पीड है वो गिवन है 6 मीटर पर सेकंड ईच, तो दोनों की स्पीड्स क्या है, सेम है। दोनों का जो मास है वो भी सेम है, कितना, 0.05 किलोग्राम, और इसका मास भी कितना है, 0.05 किलोग्राम, और ये चल रही हैं ऑपोजिट डायरेक्शंस में, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब ये क्या करती हैं, एक टाइम ऐसा आता है जब ये कोलाइड करती हैं यानी कि मिलती हैं, ठीक है, रिबाउंड होती हैं, यानी कि उसके बाद टकरा के फिर एक दूसरे से अलग होने की कोशिश करेंगी। तो जब ये अलग होगी तो उस टाइम पर इनका जो इम्पल्स होगा एक दूसरे के लिए वो क्या होना चाहिए, ये हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए स्पीड सेम ही रहेगी, इनका जो मास है यानी कि 0.05 किलोग्राम वो भी सेम है, ठीक है। और जो डायरेक्शन है वो हम लोग जब कैलकुलेशन करेंगे उसके बाद बता पाएंगे कि इनका जो इम्पल्स की डायरेक्शन है वो कैसी होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको सॉल्व करना। सबसे पहले तो देखिए अगर मैं आपसे पूछूं कि जो इनिशियल मोमेंटम है आपको फाइंड आउट करना है तो आप कितना बताएंगे, उसको हम लोग मान लेते हैं पी आई, ठीक है। तो इनिशियल मोमेंटम जो हो जाएगा वो इक्वल टू हो जाएगा, देखिए 6 मीटर पर सेकेंड यानी कि 6 इंटू इसका जो मास है यानी कि 0.05, अब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक है। सो पी आई इक्वल्स टू यहाँ से आ गया है सिक्स फाइव ज़ा थर्टी यानी कि 0.30 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड।
तो ये तो आ गई पी आई की वैल्यू यानी कि इनिशियल मोमेंटम की। अब अगर मैं आपसे पूछूं फाइनल मोमेंटम, तो फाइनल मोमेंटम कौन से वाला लेंगे? जब वो कोलाइड हो रही हैं, ठीक है, और फिर रिबाउंड हो रही हैं, तो वो वाला हम लोग मोमेंटम लेंगे। वो साइन अलग होगा उसका, क्यों? क्योंकि देखिए वो सेम वेलोसिटी यानी कि सेम स्पीड के साथ में सेम मास उनका है, लेकिन वो क्या करने की कोशिश कर रही हैं, बिना अपनी स्पीड को चेंज किए हुए, उसके मैग्नीट्यूड को बदले हुए डायरेक्शन को चेंज करने की कोशिश कर रही हैं। इसलिए जो यहाँ पर फाइनल मोमेंटम आ जाएगा वो आ जाएगा minus zero point three zero kilogram metre per second. So हमको क्या कैलकुलेट करना है, the impulse imparted to each ball to the other. So हम लोग इसको लिख सकते हैं द इम्पल्स इम्पार्टेड, और ये इक्वल टू किसके हो जाएगा, ये हो जाएगा P final minus P initial, ठीक है, यानी कि total final momentum minus total initial momentum. Total final momentum कितना है, तो ये है minus zero point three zero kilogram metre per second, और टोटल इनिशियल मोमेंटम कितना है, ये है zero point three zero kilogram metre per second, ठीक है। तो इसको आप जल्दी से सॉल्व कीजिए। तो ये जो इम्पल्स हो जाएगा यहाँ पर इनको अलग करने के लिए, इन दोनों का बॉल्स का एक दूसरे के लिए, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा minus zero point six zero kilogram metre per second, ठीक है। अब वैल्यू तो पता चल गई, लेकिन यहाँ पर कौन सा साइन आ रहा है, माइनस साइन आ रहा है। तो इसका ये मतलब है कि ये क्या ऐसे जो इनका इम्पल्स होगा वो ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या करेगा, वर्क करेगा, ठीक है। और वो कैसे पता चला, तो इस नेगेटिव साइन की वजह से पता चला। और वैल्यू हमको पता चल गई कितनी आ गई है, 0.60 किलोग्राम मीटर पर सेकंड। और साइन का तो हमने बता ही दिया, नेगेटिव साइन इसलिए क्योंकि जो ये इम्पल्स होंगे वो ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या करेंगे, वर्क करेंगे, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5.19। A shell of mass 0.020 kilogram is fired by a gun of mass 100 kilogram. If the muzzle speed of the shell is 80 meter per second, what is the recoil speed of the gun? So इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि ये मजल स्पीड और रिकॉइल स्पीड क्या होती है, क्योंकि ये दोनों की दोनों ही गन के लिए ही यूज की गई हैं, ठीक है। तो मान लिया ये है कोई गन, ठीक है। अब गन बनाना तो मेरे को आता नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग इसी से काम चला लेंगे, ठीक है। सो, इसमें से एक शेल क्या हुई है, फायर हुई है। ये रही कोई छोटी सी शेल जो कि गन से क्या हुई है, फायर हुई है। जो इस शेल की स्पीड होगी उसको हम बोलेंगे मजल स्पीड, जिसको हम लोग वी एम से शो करेंगे। और इसकी वैल्यू हमको गिवन है कितनी, तो 80 मीटर पर सेकेंड। तो हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे 80 मीटर पर सेकेंड, और ये कुछ इस डायरेक्शन में मूव करेगी, ठीक है। इसका हमें मास भी पता है शेल का, और जो कि कितना गिवन है 0.020 किलोग्राम, जिसको हम लोग लिख लेंगे Mass of shell equals to 0.020 kilogram, ठीक है। अब देखिए जब शेल गन में से फायर होगी तो गन क्या होती है, पीछे की तरफ आती है थोड़ा सा, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि जो ये गन पीछे की तरफ आएगी यही इसकी रिकॉइल स्पीड कहलाएगी, जिसको हम वी आर से शो करेंगे। और हमें पता है जो muzzle speed of the shell होगी और रिकॉइल जो स्पीड ऑफ द गन होगी, उन दोनों की जो डायरेक्शंस है वो क्या होनी चाहिए, ऑपोजिट होनी चाहिए, इसीलिए हमने कुछ इस तरीके से इसकी डायरेक्शन बनाई है, ठीक है। और इसका ये मतलब है कि जो वी आर की वैल्यू आएगी वो किस में आएगी, नेगेटिव साइन के साथ में आएगी, जो इनकी ऑपोजिट डायरेक्शंस को क्या करेगा, शो करेगा, ठीक है। और जो ये गन है इसका भी हमको मास दिया गया है, जिसको हम एम जी लिख लेते हैं, कितना गिवन है, 100 किलोग्राम गिवन है, ठीक है। पूरा का पूरा डायग्राम समझ में आ गया। अब देखिए हम लोगों को मालूम है कि जो टोटल इनिशियल मोमेंटम होता है वो किसके बराबर होता है, वो इक्वल टू होता है टोटल फाइनल मोमेंटम के, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इस केस में आप बताइए कि जो टोटल इनिशियल मोमेंटम होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, तो आप क्या बोलेंगे? तो आपको मालूम है कि गन शुरुआत में किसमें थी, रेस्ट की पोजीशन पे थी, यानी कि वेलोसिटी क्या हो जानी चाहिए, जीरो हो जानी चाहिए। वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तो टोटल इनिशियल मोमेंटम भी क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा। Equal to total final momentum कैसे हम लोग बता सकते हैं, तो हम लोग बता सकते हैं कि जो ये शेल के लिए मोमेंटम आएगा, यानी कि M S into V M plus V R into जो इस गन का मास है, यानी कि एम जी, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे क्योंकि हमें वी आर की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। सो यहाँ से हो जाएगा V R M G equals to minus M S V M, ठीक है। सो वी आर इक्वल्स टू आ जाएगा minus M S V M upon क्या हो जाएगा, एम जी। अब हमें यहाँ पर करनी है वैल्यूज पुट, तो वैल्यूज पुट करते हैं जल्दी से। माइनस एम एस की वैल्यू कितनी है, 0.020 किलोग्राम इनटू वी एम की वैल्यू कितनी है, तो यह है 80 मीटर पर सेकंड अपॉन एम जी की वैल्यू कितनी है, तो यह है 100 किलोग्राम। अब डायरेक्टली क्योंकि हम रिकॉइल स्पीड कैलकुलेट कर रहे हैं तो इसको मीटर पर सेकंड ही लिख देते हैं, ठीक है। सो आप इसको जब सॉल्व करेंगे आपके पास में आंसर होगा minus zero point zero one six metre per second, ठीक है। और ये नेगेटिव साइन क्या इंडिकेट कर रहा है कि ये दोनों ही किस में है, ऑपोजिट डायरेक्शन में है। और साथ ही साथ जो इसकी रिकॉइल स्पीड आ गई है वो कितनी आ गई है, zero point zero one six metre per second, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5.20। A batsman deflects a ball by an angle of 45 degree without changing its initial speed, which is equal to 54 kilometer per hour. What is the impulse imparted to the ball? Mass of the ball is 0.15 5 किलोग्राम। तो इसको डायग्राम से समझते हैं। देखिए ये है मान लिया कोई एक बैट, ठीक है, बॉल यहाँ से आई, इससे टकराई, ठीक है, और उसके बाद इधर साइड चली गई। इतना बात क्लियर हो गई। यहाँ पर जो ये पूरा का पूरा एंगल हमको दिया गया है, ये दिया गया है 45 डिग्री। अगर हमें इसका हाफ एंगल कैलकुलेट करना है तो हम कर सकते हैं। हम इस पूरे के पूरे एंगल को मान लेते हैं 2 थीटा, जो कि इक्वल टू हो जाएगा किसके, 45 डिग्री के। सो थीटा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, 45 डिग्री अपॉन 2। तो इसका मतलब है थीटा की वैल्यू आ गई 22.5 डिग्री, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि ये वाला एंगल भी हो गया 22.5 डिग्री और ये वाला एंगल भी हो गया 22.5 डिग्री, और इसीलिए ये पूरा का पूरा एंगल कितने का है, 45 डिग्री का है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखिए जो इनिशियल वेलोसिटी है पहले उसकी बात करते हैं। उसके लिए अगर हम कंपोनेंट्स देखें अलोंग द बैट, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा v sin थीटा। अगर फाइनल वेलोसिटी के लिए हम अलोंग द बैट क्या देखें, इसका जो कंपोनेंट देखें वेलोसिटी का, वो क्या हो जाएगा, वो भी हो जाएगा v sin थीटा, ठीक है। वैसे ही अगर हम नॉर्मल टू द बैट ये देखें, इनके कंपोनेंट्स लें, तो ये क्या हो जाएंगे, तब ये हो जाएगा v cos थीटा, ठीक है, और फाइनल वेलोसिटी के लिए क्या हो जाएगा, v cos थीटा। तो यहाँ से हमको एक बात समझ में आई कि जो ये वेलोसिटी के कंपोनेंट्स हमने देखे, तो जो हम लोग अलोंग द बैट देख रहे हैं v sin theta, v sin theta, वो तो क्या है, अनचेंज्ड है। लेकिन जो हम ये देख रहे हैं v cos theta, v cos theta, ये क्या है, इनकी डायरेक्शन क्या है, ऑपोजिट है, ठीक है। इसलिए जो हम लोग कैलकुलेट करेंगे impulse imparted to the ball, यानी कि बॉल को इम्पार्ट करने के लिए कितना इम्पल्स की जरूरत पड़ी, तो वो इक्वल टू किसकी हो जाएगा, उससे पहले जो हमें स्पीड ऑफ द बॉल दी गई है वो किस में दी गई है, किलोमीटर पर आवर में, जिसको हम कन्वर्ट करेंगे मीटर पर सेकंड में। तो सबसे पहले यही काम कर लेते हैं, 54 into five upon eighteen metre per second, इसको जल्दी से कैलकुलेट कीजिए, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, यानी कि स्पीड ऑफ द बॉल आ गई है 15 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। So impulse imparted the ball equal to हो जाएगा total change in linear momentum, जो कि किसके बराबर हो जाएगा, यहाँ पर हम देख रहे हैं ये दोनों ही कंपोनेंट्स किस में है, ये है ऑपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि P F minus P I, यानी कि M V cos theta minus, अब क्या हो जाएगा क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में है तो minus M V cos of theta, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। सो ये इक्वल टू आ जाएगा M V cos theta plus M V cos theta के, ठीक है, जो कि इक्वल टू आ जाएगा twice M V cos theta के। अब वैल्यूज पुट करनी है हमें जल्दी से, तो देखिए टू इंटू एम की वैल्यू कितनी है, मास कितना दिया गया है 0.15 किलोग्राम, इंटू वी की वैल्यू कितनी है 15 metre per second, cos of theta यानी कि कॉस 22.5 डिग्री। ठीक है, आप इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास में आंसर आ जाएगा 4.16 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, और यही इम्पल्स है जो कि हमको कैलकुलेट करना था टू इम्पार्ट दिस बॉल। ठीक है, सो ये वाला क्वेश्चन आया होगा आपको अच्छे समझ में। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5.21। A stone of mass 0.25 kilogram tied to the end of a string is whirled round in a circle of radius 1.5 meter with a speed of 40 revolutions per minute in a horizontal plane. What is the tension in the string? What is the maximum speed with which the stone can be whirled around if the string can withstand a maximum tension of 200 Newton? तो देखिए एक स्टोन है, उसको एक स्ट्रिंग से बांध कर क्या किया जा रहा है, घुमाया जा रहा है इस तरीके से सर्कुलर फॉर्म में। ठीक है, इस सर्किल की जो रेडियस है 1.5 मीटर वो हमको गिवन है। ठीक है, साथ ही साथ देखिए यहाँ पर अगर ये रही वेलोसिटी, ठीक है, और साथ ही साथ जो इसमें टेंशन लगेगा वो सेंट्रीपेटल फोर्स की ही डायरेक्शन में लगेगा। और इस क्वेश्चन में हमको बताना है सबसे पहले तो ये टेंशन कितना होगा, दूसरा ये बताना है कि मैक्सिमम स्पीड, अगर हमें जो मैक्सिमम टेंशन है वो दिया गया है। ठीक है, तो एक चीज जो इसमें दी गई है 40 रिवॉल्यूशन पर मिनट, तो इसको हमें सबसे पहले कन्वर्ट करना होगा रिवॉल्यूशंस पर सेकंड में। ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं number of revolutions per second equals to क्या हो जाएगा 40 अपॉन 60, यानी कि कितना हो गया 2 अपॉन 3 रेडियन पर सेकेंड। ठीक है, अब टेंशन हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, सो टी इक्वल्स टू हो जाता है एफ सेंट्रीपेटल, है ना, जो कि किसके इक्वल हो जाता है, ये इक्वल होता है M V square upon R के। ठीक है, या फिर अगर इसको एंगुलर वेलोसिटी के फॉर्म में लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एम आर ओमेगा स्क्वायर भी हो सकता है। ठीक है, और ओमेगा की जगह पर अगर हम टू पाई एन पुट कर देते हैं तो ये हो जाएगा टू पाई एन का होल स्क्वायर। ठीक है, अब हमें वैल्यूज पुट करनी है। सो टी इक्वल्स टू यहाँ से कितना हो गया है, मास, मास हमको कितना गिवन है 0.25 इंटू आर की वैल्यू हमें 1.5 मीटर गिवन है। ठीक है, into two into pi 3.14 into N की वैल्यू two upon three radian per second. ठीक है, और इसका कर देंगे स्क्वायर। सो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से जो ये टेंशन इन द स्ट्रिंग आएगा, इसकी वैल्यू आएगी वो आ जाएगी 5.57 न्यूटन। तो पहला वाला पार्ट तो हमने कर लिया इसका सॉल्व। दूसरे पार्ट में आपको दिया गया है मैक्सिमम टेंशन और आपको कैलकुलेट करनी है मैक्सिमम स्पीड, ठीक है। So T max equals to होता है under root of M V X square upon R, ठीक है। अब देखिए हम लोग यहाँ पर से हमें क्या मैक्सिमम स्पीड क्योंकि कैलकुलेट करनी है तो हम लिख सकते हैं V X equals to under root of M T maximum का स्क्वायर अपॉन आर, ठीक है। और इसको भी हम मैक्सिमम ही लिख लेते हैं एम ए एक्स, और इसको भी हमने लिख लिया मैक्सिमम, ठीक है। सो इक्वल टू आप वैल्यूज पुट कीजिए जल्दी से और इसका आंसर अपनी कॉपी में करिए। देखिए एम की वैल्यू कितनी है, तो एम है 0.25 किलोग्राम इनटू मैक्सिमम टेंशन हमको कितना दिया गया है 200 न्यूटन, तो इसका कर दीजिए स्क्वायर, ठीक है, अपॉन आर की वैल्यू कितनी है 1.5 मीटर, ठीक है। और साथ ही साथ क्योंकि आप स्पीड कैलकुलेट कर रहे हैं तो मीटर पर सेकेंड। सो यहाँ से जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो वी मैक्स की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट 1200 मीटर पर सेकेंड, और यहाँ से जो मैक्सिमम स्पीड कैलकुलेट होकर आएगी वो अप्रॉक्सीमेटली 34.64 मीटर पर सेकेंड हो जाएगी, ठीक है। तो इसके दोनों ही पार्ट्स हम लोगों ने अच्छे से सॉल्व कर लिए। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5.22। If in exercise 5.21, यानी कि इससे पहले वाला क्वेश्चन जो हम सॉल्व कर रहे थे जिसमें स्टोन को स्ट्रिंग से बांधा था और उसको घुमाया जा रहा था और वो सर्कुलर पाथ पर घूमता है, ठीक है। The speed of the stone is increased beyond the maximum permissible value. तो जो स्टोन की स्पीड है वो अचानक से बहुत ज़्यादा बढ़ गई और इस वजह से जो स्ट्रिंग है वो क्या हो गया, टूट गया। Which of the following correctly describes the trajectory of the stone after the string breaks? तो आपको कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं ए बी सी में, जो आपको बताना है कि जब वो स्ट्रिंग टूट जाएगी या फिर ब्रेक हो जाएगी तो स्टोन की ट्रेजेक्ट्री क्या होगी, ठीक है। तो इसके जो स्टेटमेंट ए है उसमें दिया गया है the stone moves radially outwards, ठीक है। इसके बी स्टेटमेंट में दिया गया है the stone flies off tangentially from the instant the string breaks. इसके पार्ट सी में दिया गया है the stone flies off at an angle with the tangent whose magnitude depends on the speed of the particle. तो देखते हैं कि कौन सा स्टेटमेंट सही होगा। देखिए कुछ इस तरीके से वो स्टोन क्या कर रहा था, मूव कर रहा था, ठीक है, सर्कुलर पाथ पे। अब उसकी स्ट्रिंग अचानक से क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी या टूट जाएगी। तो पहले तो उस पर यहाँ की साइड पर क्या लग रहा था, सेंट्रीपेटल एसिलरेशन लग रहा था, यानी कि ए सी, ठीक है, और ये थी वेलोसिटी we, और इसी तरीके से कुछ यहाँ पे टेंजेंशियल एसिलरेशन भी लग रहा होगा ए टी।
ठीक है, अब जब ये जो स्ट्रिंग है ये क्या हो जाएगी, टूट जाएगी या फिर ब्रेक हो जाएगी, तो इसका मतलब है कि जो ये सेंटर की तरफ एक्सेलरेशन लग रहा था या फिर सेंट्रीपेटल जो एक्सेलरेशन था वो तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा जीरो, और वो जीरो हो जाएगा तो बचेगा कौन सा एक्सेलरेशन, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। इसीलिए जो इसका जो स्टेटमेंट बी है वो हो जाएगा सही, यानी कि the stone flies off tangentially from the instant the string breaks. ठीक है, अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज के डिस्कशन का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 5.23। तो देखिए, explain why A a horse can not pull a cart and run in empty space. Part B, passengers are thrown forward from their seats when a speeding bus stops suddenly. Part C, it is easier to pull a lawn mower than to push it. D, a cricketer moves his hands backwards while holding a catch. तो इसके चारों के चारों पार्ट्स हम लोग एक एक करके करते हैं सॉल्व। सो क्वेश्चन नंबर 5.23 का जो पार्ट ए है उसमें आपको एक्सप्लेन करना है कि a horse can not pull a cart and run in empty space. तो खाली स्पेस में क्यों एक जो हॉर्स है वो किसी कार्ट को पुल नहीं कर पाता है या फिर वो रन नहीं कर पाता है। तो देखिए, सोचिए कि एक ग्राउंड है, पहले तो एक ग्राउंड को कंसिडर करते हैं, ठीक है, और इस ग्राउंड में जो हॉर्स है वो कैसे आगे बढ़ पाता है। तो मान लिया ये कोई हॉर्स है, ठीक है, तो इस तरीके से मैं इसको बना देती हूँ। तो ये इस पे कैसे आगे बढ़ पाएगा, जब भी ये अपने जो पैर है उनको चलाएगा तो ग्राउंड की तरफ से भी इसको क्या मिलेगा, एक रिएक्शन फोर्स मिलेगा, और ये फोर्स लगा रहा होगा ग्राउंड को और उसके ऑपोजिट ग्राउंड इसको फोर्स लगा रहा होगा। तो जो रिएक्शन फोर्स इसको मिल रहा है उसकी वजह से जो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो इसको फॉरवर्ड डायरेक्शन में आगे बढ़ने के लिए क्या करेगा, हेल्प करता है। ठीक है, अब एम्प्टी स्पेस की अगर बात करें तो वहां पर क्योंकि जो रिएक्शन फोर्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब रिएक्शन फोर्स जीरो हो जाएगा तो इसका मतलब है जो हॉर्स है वो किसी कार्ट को पुल नहीं कर पाएगा, वो रन नहीं कर पाएगा और वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में आगे नहीं बढ़ पाएगा। ठीक है, अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट इसके जो सेकंड पार्ट है यानी कि पार्ट बी उसकी तरफ। हमारे क्वेश्चन नंबर 5.23 का पार्ट बी जो है उसमें हमें एक्सप्लेन करना है कि passengers are thrown forward from their seats when a speeding bus stop suddenly. तो अचानक से चलती हुई बस अगर रुक जाए तो जो पैसेंजर्स होते हैं वो आगे की तरफ गिर पड़ते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो देखिए, जब भी कोई बस चल रही होती है या कोई गाड़ी चल रही होती है, ठीक है, और वो अचानक से ही चलते चलते रुक जाए या फिर उस पर ब्रेक लगाए जाए, तो जो पैसेंजर होते हैं उनका आगे का या फिर ऊपर का जो पार्ट है, अपर बॉडी पार्ट, वो आगे की तरफ गिरता है, जबकि लोअर पार्ट रेस्ट की पोजीशन पर ही बना रहता है।
ऐसे इसलिए होता है क्योंकि Newton's first law of motion के अकॉर्डिंग जब बस चलती रहती है तो हमारा जो लोअर पार्ट है वो तो रेस्ट की पोजीशन पर आ जाता है जब ब्रेक लगता है तो, ठीक है, लेकिन जो अपर बॉडी पार्ट है वो मोशन में बना ही रहता है। इस वजह से जो हमारा अपर बॉडी पार्ट है वो आगे की तरफ क्या होता है, गिर पड़ता है, जबकि जो लोअर बॉडी पार्ट है वो रेस्ट पर ही रहता है। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं when a speeding bus stop suddenly the lower portion of a passenger's body suddenly comes to the rest. ठीक है, but the upper portion tends to remain in motion as per the first law of motion. That is why जो पैसेंजर होते हैं वो आगे की तरफ गिर पड़ते हैं। अब चलते हैं हम इसके पार्ट सी की तरफ। सो, हमारे क्वेश्चन नंबर 5.23 का पार्ट सी में हमको एक्सप्लेन करना है कि it is easier to pull a lawn mower than to push it. तो ये देखिए, ये रहा लॉन मूवर। हमसे पूछा जा रहा है कि इसको पुल करना आसान होता है किससे, पुश करने से। तो देखिए हम दोनों ही जो कंडीशंस हैं उनको कंसिडर करते हुए इसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जब हम लॉन मूवर को क्या कर रहे हैं, पुल कर रहे हैं, यानी कि पीछे की तरफ को अपनी तरफ को ले रहे हैं। ठीक है, दो कंपोनेंट्स तो होते ही होते हैं। तो ये रहा अपना रिजल्टेंट एफ, ये रहा एफ साइन थीटा और ये रहा एफ कॉस थीटा। ठीक है, और ये वाला एंगल है अपना थीटा, और यहाँ पर जो ये फोर्स लगेगा due to gravity M into G लगेगा। अब देखिए अगर हम इस लॉन मूवर को क्या करते हैं, पुल करते हैं, तो अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ को लिया, यानी कि जो वर्टिकल कंपोनेंट होगा वो अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। अपवर्ड डायरेक्शन में होने का मतलब है कि वो रिड्यूस होगा। रिड्यूस होगा तो इसका ये मतलब है कि जो इसका वेट है वो भी क्या फील होगा, वो भी कम होने लगेगा। तो जब इसका वेट कम फील होगा इसको, तो ये क्या करेगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करने लगेगा। तो ये तो रही पुल की कंडीशन। जब हम इसको करते हैं पुश, ठीक है, तब कौन सी कंडीशन हो सकती है, तब जो इसका ये वाला कंपोनेंट कुछ इस तरीके से हो जाएगा एफ साइन थीटा, ये भी हो जाएगा एफ साइन थीटा, और जो अपना यहाँ पर आ जाएगा रिजल्टेंट एफ, और इस तरीके से ये वाला एम इंटू जी, यानी कि फोर्स ड्यू टू ग्रेविटी। अब जो इसका वर्टिकल कंपोनेंट आ जाएगा जब हम इसको पुश कर रहे हैं, ठीक है, आगे की तरफ को धक्का दे रहे हैं, तो जो वर्टिकल कंपोनेंट होगा वो किधर की साइड को हो जाएगा, तब वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो जाएगा। डाउनवर्ड डायरेक्शन में होने की वजह से जो ये लॉन मूवर है ये अपना जो वेट है वो इंक्रीज फील करेगा, यानी कि इसका वेट बढ़ेगा, ठीक है, और इस वजह से ये फॉरवर्ड डायरेक्शन की तरफ नहीं जा पाएगा, यानी कि ये आगे की तरफ नहीं बढ़ पाएगा। और इसीलिए हम ये बोल सकते हैं कि किसी भी लॉन मूवर को पुल करके आगे बढ़ाना आसान है बजाय किसके, पुश करके आगे बढ़ाने के। ठीक है, तो ये वाली कंडीशन कौन सी थी, ये थी जब हम इसको पुश करके आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए हम इसके आंसर में लिख सकते हैं when a lawn mover is pushed force is applied downwards, so the vertical component is directed downward, increasing the weight of the mover and it won't allow pushing the mover. ठीक है, ये वाला पार्ट अच्छे से समझ में आया। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन 5.23 के लास्ट पार्ट की तरफ।
सो क्वेश्चन नंबर 5.23 का जो पार्ट डी है, यानी कि हमारे आज के डिस्कशन का लास्ट क्वेश्चन, उसमें हमें एक्सप्लेन करना है a cricketer moves his hands backwards while holding a catch. तो आपने क्रिकेट देखा होगा या फिर खेला भी होगा, तो जब भी दूर से कोई बॉल आती है तो हम उसको कैच करने के लिए हैंड्स को क्या करते हैं, पीछे करते हैं। ऐसा क्यों होता है ये पूछा जा रहा है। तो हमको पता है कि जब बॉल हमारे हाथ में आएगी तो उसके लिए जो इम्पल्स लगेगा हमारे हैंड्स के थ्रू जो रिसीव इम्पल्स होगा वो किसके इक्वल होगा, फोर्स इनटू टाइम के इक्वल होगा। तो जब भी कोई क्रिकेटर बॉल कैच करने वाला होता है तो वो अपने हैंड्स को बैकवर्ड या फिर पीछे की साइड इसलिए लेता है क्योंकि वो इंक्रीज कर रहा होता है the time of impact and the force exerted on his hands becomes much smaller. ठीक है, और जिसकी वजह से क्या होता है कि वो हर्ट नहीं होता है या फिर उसको कोई चोट नहीं लगती है। तो आई होप कि आपने आज के डिस्कशन अच्छे से समझा होगा, अच्छे से कॉपी में नोट्स बनाए होंगे और अच्छे से सारे के सारे सॉल्यूशंस किए होंगे। तो अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट डिस्कशन में, कुछ और क्वेश्चंस उसमें हम लोग सॉल्व करेंगे। तब तक आप खूब सारी पढ़ाई करते रहिए, कीप प्रैक्टिसिंग और हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि आप ये तो जानते ही हैं कि LearnoHub फ्री है लेकिन बेस्ट है।